नमस्कार, welcome to step up IAS Indian Express के एडिटोरियल डिस्कशन में आपका स्वागत है। 12 जुलाई के इंपॉर्टेंट आर्टिकल को हम डिस्कस करने वाले हैं और कुछ क्वेश्चन होंगे आंसर राइटिंग के लिए, उसको आप ज़रूर ट्राई करेंगे। ऐसे राइटिंग का कोटेशन देख लेते हैं। Pain is inevitable, suffering is optional. काफ़ी इंपॉर्टेंट कोटेशन है, इसका इस्तेमाल ऐसे राइटिंग या जीएस पेपर 4 में आप कर सकते हैं कि पेन जो है या दर्द है वो अवश्यंभावी है, वो अनिवार्य रूप से मिलता ही है, लेकिन जो सफरिंग है वो ऑप्शनल होता है। आप कितना उस पेन को झेलते हैं या उसी में समाये रहते हैं या आप उस पेन को वहीं छोड़ करके आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं। तो आगे बढ़ते हैं, कोचिंग के बारे में जान लीजिए। ट्वेंटी थर्ड ऑफ जुलाई से नया बैच स्टार्ट हो रहा है। अगर आप में से किसी को भी आवश्यकता हो या वो Delhi आने का प्लान कर रहे हैं, क्लासरूम में ज्वाइन करना चाहते हैं तो अप्रोच कर सकते हैं। इसके अलावा जो मेंटरशिप का प्रोग्राम है वो रनिंग है। सीनियर मेंटर्स के अंडर में आपको ये ग्रुप मिलता है जहाँ पर प्रॉपर आंसर राइटिंग के लिए इंडिविजुअल्स को प्रॉपरली टारगेट किया जाता है। आप बेशक ऑफलाइन कोर्स में अगर जुड़ना चाहते हैं तो इस ग्रुप में आप आकर के देख भी सकते हैं। आपको अगर अच्छा फील होता है तो ही आप आगे कंटिन्यू करें। बाकी ये कॉन्टैक्ट नंबर है, डिटेल्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। Ajay Mishra sir senior mentor हैं और वो जो भी ग्रुप है ऑफलाइन में, खास करके जो लोग इस बार मेंस लिख रहे हैं उनके ग्रुप को ये कंटिन्यू कर रहे हैं, तो आपके लिए काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस होगा अगर आप इसमें आना चाहें तो। आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट है, वेज इम्बैलेंस को लेकर के है। General studies paper 2 and 3 जो दोनों ही जगह पर ये इशू आप एसोसिएट कर सकते हैं। पेपर 2 में सोशल जस्टिस में आ जाएगा, पेपर 3 में जो एम्प्लॉयमेंट वाला इशू है उस पर हम आज बात करेंगे। देखते हैं क्या कहा गया है आर्टिकल में। तो बहुत ही ईजी बनाने की कोशिश की गई है पूरे आर्टिकल को। मिनिमम वेज के बारे में आपको मालूम होगा, अभी एक बिल लाया जा रहा है कैबिनेट के द्वारा, उसको अप्रूवल भी दिया जा चुका है। कुछ रिवाइज्ड वर्जन के इस बिल को पेश किया गया है। इसमें स्किल लेवल और ज्योग्राफिकल रीजन को तवज्जो दिया गया, लिंक किया गया है इस पूरे बिल में, और एक नेशनल मिनिमम वेज बनाने की बात कही जा रही है। यहाँ पर ऑप्शन ये होगा कि हमने जैसा डिस्कस किया था इकोनॉमी सर्वे में फ्लोर वेज की बात कही गई थी, तो यहाँ पर उसी तरीके से एक नेशनल वेज बनाने की कोशिश की जा रही है और इसमें जो लोग हैं या जो वर्कर्स हैं उनके लिए एक मिनिमम मूल्य तय किया जाएगा कि आप इतने पैसे पर ही, इतने रुपए पर ही उनसे काम करवा सकते हैं। हालांकि जो राज्य है उनके पास अलग से ऑप्शंस होंगे, तो हम इस पर पूरा डिस्कशन करेंगे। पहले तो बेनिफिट्स जान लेते हैं। देखिए, ये जो बिल आया जा रहा है इसका सबसे बड़ा फ़ायदा क्या है, सोशल प्रोटेक्शन को लेकर के है। जो वर्कर्स हैं उनके सोशल प्रोटेक्शन का ध्यान रखा जा सकता है। किस तरीके से? जो इनइक्वलिटीज़ हैं इनकम में उसको पहले तो कम किया जा सकता है। ये सारे बेनिफिट्स हैं, आपको याद रखना है। दूसरा सबसे बड़ा जो गैप है आज, जेंडर गैप जो है वेजेस के मामले में, महिलाओं को ज़्यादा वेज, सॉरी महिलाओं को तो कम वेज दिया जा रहा है, पुरुषों को ज़्यादा दिया जा रहा है। तो एक जो जेंडर गैप इस मामले में देखने को मिल रहा है उसको हम एड्रेस कर पाएंगे। साथ में एलिविएट पॉवर्टी, जो कि एक सबसे बड़ा इशू है, पॉवर्टी को ख़त्म किया जा सकता है अगर हमने इन वर्कर्स को इस तरीके से हेल्प किया तो। एक और हेल्प ये होगा कि इस स्कीम के बाद, इस प्रोसेस के बाद जो पावर है या पावर का इम्बैलेंस है between the workers and employer, उन दोनों को कम किया जा सकता है या फिर एड्रेस किया जा सकता है। बट इसमें कंसर्न्स बहुत सारे हैं और हम कंसर्न पर बात करने वाले हैं। सबसे पहला कंसर्न तो ये है कि तो ये है इस प्रोग्राम में कि आप वेज को तो पुश कर रहे हैं, आप इसको बढ़ा रहे हैं आगे, लेकिन उसको प्रोडक्टिविटी से लिंक नहीं किया गया है। और इसका इम्पैक्ट क्या होगा, जो कंपनी है वो कम वर्कर्स को हायर करेंगी। अगर आप ज़्यादा पैसे पे करेंगे तो जाहिर सी बात है आप कम वर्कर को लेकर के आएंगे और ज़्यादा काम करवाएंगे। तो प्रोडक्टिविटी तो यहाँ पर लिंक किया नहीं गया है, जो इसका एक सबसे बड़ा लूप होल है। दूसरा फैक्टर है कैपिटल इंटेंसिव प्रोडक्शन को लेकर के। भारत में जो कंपनीज हैं खास करके वहाँ पे जो प्रेफरेंसेस दिए जाते हैं वो कैपिटल इंटेंसिव प्रोडक्शंस में दिए जाते हैं। तो ऐसे में क्या हो रहा है, जो रेशियो है कैपिटल लेबर रेशियो, अभी हम बात करेंगे ये क्या होता है, वो डिस्टॉर्ट हो सकता है। आइए जानते हैं क्या होता है कैपिटल लेबर रेशियो। देखिए इस इमेज से समझने की आप कोशिश करेंगे। यहाँ पर आपको एग्जाम्पल दिए हुए हैं, चारों ईयर्स के बारे में आपके सामने पूरा डाटा मेंशन्ड है। जब एसेट कम है और लेबर ज़्यादा है तो कैपिटल लेबर रेशियो कितना है, 83% है। ठीक है, आगे अगले साल में आइए, जब ये दोनों बराबर हो गया, एसेट पूरा 25,000 हो गया, लेबर भी 25,000 हो गया, तो कैपिटल लेबर रेशियो कितना हुआ, 100% हो गया, यानी कि ये बढ़ गया है। ऐसे में जब हम आगे बढ़ते गए तो हमने देखा कि जब एसेट बहुत ज़्यादा हो गया, ठीक है, पहले यहाँ पर लेबर ज़्यादा हुआ करता था और लास्ट में लेबर बिल्कुल कम हो गया, तो ऐसे में कैपिटल लेबर रेशियो क्या हुआ, हाई हो गया। इसी को बोलते हैं कैपिटल लेबर रेशियो। तो कहा जा रहा है कि ये डिस्टॉर्ट हो सकता है या फिर हाई हो सकता है इस पूरे प्रोग्राम के लाने के बाद। आगे बढ़ते हैं, आगे कहा गया है इसमें कि एक इनफॉर्मल चैनल का इस्तेमाल किया जाएगा। ध्यान दीजिए यहाँ पर क्या कहा जा रहा है, जो कंपनीज हैं वो क्या करेंगी इस प्रोसेस से बचने के लिए, बिकॉज अगर आप फॉर्मली लेबर्स को लेकर के आएंगे, वर्कर को लेकर के आएंगे, तो आपको तो मिनिमम वेज देना पड़ेगा, आप नहीं देना चाहते हैं, तो क्या करेंगे कंपनीज, एक नया रूट अपनाएंगे और अलग से इनफॉर्मल चैनल्स के थ्रू वर्कर्स को लेकर के आएंगे, वर्कफोर्स को लेकर के आएंगे। जैसे आप जानते हैं लेबर की कमी तो है नहीं भारत में, और इस तरीके से जो उनके राइट्स हैं वर्कर्स के वो भी हैम्पर होंगे और एक नया तरीका निकल के आ गया कंपनियों के लिए। दूसरा जो चैलेंज है सामने में वो क्या है, इंडिया अभी स्ट्रगल कर रहा है। इंडिया के लिए सबसे बड़ा चैलेंज क्या है, एक्सपोर्ट को बूस्ट करना। तो वो रास्ते ढूंढ रहा है कैसे हम एक्सपोर्ट को बूस्ट करें, और ऐसे में जो लेबर इंटेंसिव सेक्टर हैं जैसे कि गारमेंट सेक्टर्स हैं, वहाँ पर एक कॉन्सिक्वेंस देखने को मिल सकता है, क्योंकि अब लेबर कम कर दोगे आप तो जाहिर सी बात है कि उसका एक अलग इम्पैक्ट देखने को मिलेगा और फिर आपका एक्सपोर्ट कैसे बूस्ट होगा। अगला प्रॉब्लम क्या आ रहा है, ये सारे चैलेंजेस, सारे कंसर्न्स हैं जो आपको ध्यान रखना है। इम्पैक्ट लेबर मोबिलिटी, ध्यान दीजिए ये बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है। रीजनल वेरिएशन देखने को मिलेगा। कोड में एक बात कही गई है कि हम तो एक नॉर्मल मिनिमम वेज तय कर देंगे, लेकिन स्टेट अपने अकॉर्डिंगली जो अमाउंट है उसको बढ़ा बढ़ा घटा सकती है। तो क्या होगा, कहीं पर अगला स्टेट है उसने बढ़ा दिया पैसे, या किसी डिस्ट्रिक्ट में ज़्यादा पैसे दिए जा रहे हैं और कहीं पर कम दिया जा रहा है, तो जो माइग्रेशन का इशू है वो इसमें और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। जो लेबर है वो उस तरफ भागने लग जाएंगे जहाँ पर ज़्यादा पैसा है, और इस तरीके से एक इम्बैलेंस। अगला चैलेंज क्या बताया जा रहा है? अगला चैलेंज ये है कि भारत में इनफॉर्मल सेक्टर इतना बड़ा है कि इस पूरे प्रोसेस को इम्प्लीमेंट करना, इन्फोर्स करना बहुत मुश्किल हो जाएगा, कहीं ना कहीं असंभव सा हो जाएगा। क्यों? क्योंकि आपके पास 93% वर्कर हैं जो इनफॉर्मल सेक्टर में आते हैं, they are not formalise right now. ये आपका डाटा दिया गया है इकोनॉमिक सर्वे के द्वारा, जो लेटेस्ट इकोनॉमिक सर्वे है उसके अकॉर्डिंगली, तो आप एग्जैक्टली मेंशन कर सकते हैं इस पॉइंट को। तो ये हमने चैलेंजेस देखे, कुछ और चैलेंजेस को यहाँ पे बताया गया है, फिर हम कंक्लूजन पर बात करेंगे। तो ये तो एक डाटा यहाँ पर शो किया गया है, वो डाटा क्या है कि जो शेयर है वर्कर्स के वेज का, जब उसका ग्रॉस वैल्यू एडेड निकाला गया, जीवीए, आपको पता है जीवीए कैसे कैलकुलेट करते हैं, जब हम जीडीपी एट मार्केट प्राइस में एनआईटी माइनस करेंगे, एनआईटी मतलब होता है net indirect tax, indirect tax में आप सब्सिडी को हटा दो और उसको आप माइनस करो जीडीपी एट मार्केट प्राइस पे, तो जीवीए निकल करके आ जाएगा। अकॉर्डिंग टू द डाटा ये कहा जा रहा है कि 2016-17 में ये 12.7% था, अगर हम 7-8 की बात करें तो ये 9.2% था। हम वर्कर्स के वेज के शेयर की बात कर रहे हैं जीवीए में, लेकिन ये आज भी 1980s के लेवल से कम है। तो इसका मतलब हम जो वेज दे रहे हैं लोगों को वो बहुत कम है। और इसमें ये ऑप्शन तो बहुत अच्छा चुना है गवर्नमेंट ने कि आप मिनिमम वेज को तय करें, ये डेफिनेटली हमें उस गोल को अचीव करने में मदद करेगा कि हम अपने यहाँ पर इक्विटी और जस्टिस लाना चाहते हैं। इस गोल को अचीव करने में सिंपली हमें काफ़ी मदद मिलेगी। लेकिन चैलेंज ये है कि अगर हमने इसको और फॉर्मलाइज नहीं किया, क्योंकि यहाँ पर फॉर्मलाइज करना चीज़ों को बहुत ज़रूरी है और फ्लेक्सिबल करना पड़ेगा हमें लेबर लॉज को, तभी हम उस फैक्टर को अचीव कर पाएंगे जो हम चाहते हैं। यानी कि जो अप्रोच है, जो मेन उद्देश्य है इस बिल को, उद्देश्य को पाना चाहते हैं, जिससे, जिसके लिए इस बिल को लाया गया है, तो फॉर्मलाइजेशन बहुत ज़रूरी है, साथ में लेबर लॉ को फ्लेक्सिबल करना बहुत ज़रूरी है। तो आपके पास ये क्वेश्चन है, इसका आप आंसर लिखेंगे, how can the wage hike by the central government may impact the Indian economy, कैसे वो इंडियन इकोनॉमी को इम्पैक्ट कर सकता है, ये आप डिस्कस करेंगे 150 वर्ड में। आइए आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला जो आर्टिकल है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, Delhi to Tehran via US, यानी किस तरीके से आज इंडिया ईरान का रिलेशन हैम्पर हो रहा है उस पर हम डिस्कशन करने वाले हैं। इसको आप जोड़ दीजिए जनरल स्टडीज़ पेपर 2 में, जो आईआर का सेक्शन है जहां पर बायलैटरल, रीजनल और ग्लोबल ग्रुपिंग मेंशन है, उस पर हम डिस्कशन करने वाले हैं।
तो इसमें यूएस पॉलिटिक्स के बारे में बताया जा रहा है। जैसे आपको मालूम है कि आज दो पिलर दाव पर लगे हैं भारत के, दो पिलर स्टेक पर हैं फॉरेन पॉलिसीज़ के मामले में, और वो कौन-कौन से पिलर हैं? पहला तो रिलेशनशिप विद ईरान और दूसरा रिलेशनशिप विद अफगानिस्तान, यानी कि ईरान और अफगानिस्तान दोनों के ही साथ हमारे रिश्ते दाव पे लगे हैं because of whom? US, US की वजह से। तो यहाँ पर कुछ चीज़ों को, पॉइंट को डिस्कस किया गया है। पहले तो ये कहते हैं कि यूएस के सैंक्शन के बाद एक्चुअली हमने उसको रेजिस्ट नहीं किया और ईरान से जो ऑयल इंपोर्ट होता था इंडिया में उसको रोक दिया गया। इसका इम्पैक्ट क्या हुआ कि हम पूरी तरीके से डिपेंडेंट हो गए तीन देश पर, एक तो सऊदी अरबिया, यूएई और इराक। यहाँ पर हमारी डिपेंडेंसी काफ़ी बढ़ गई है आज के डेट में। नाउ अब मुद्दा उठाया यहाँ पे चाबहार का। चाबहार का क्या इशू डिस्कस कर रहे हैं आर्टिकल में? तो यूएस की वजह से तो टेंशन्स बढ़ ही रहे थे इंडिया ईरान के बीच में। इसी बीच में इंडिया के कुछ ऐसे स्टेप्स हैं जो काफ़ी सोचनीय है। यहाँ पर क्या बात कही जा रही है कि चाबहार को लेकर के जो अभी बजट पेश किया गया है, यानी कि वही चाबहार जहाँ पर जो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हुआ करता है, खास करके geo strategically point of view से, जहाँ पर काफ़ी बड़ा इन्वेस्टमेंट है इंडिया का चाबहार पोर्ट पर, वहाँ पर इस बार के जो बजट है उसमें जो हमारा प्रोजेक्ट है डीप सी पोर्ट का, उस प्रोजेक्ट में एलोकेशन को टू थर्ड डाउन कर दिया गया है। इस बार के बजट में जो चीज़ें बताई गई हैं, तो कैसे पिछली बार जो 2018 और 19 के बीच में बजट एलोकेशन हुआ था वो 150 करोड़ का था, और इस बार का जो बजट लाया गया है वो कितना है, 45 करोड़ ओनली है। यानी कि हमने इन्वेस्टमेंट को अचानक से टू थर्ड कम कर दिया। तो ये जो स्टेप है इंडिया का वो क्या शो कर रहा है? डेफिनेटली वो शो कर रहा है कि इंडिया भी कहीं ना कहीं हार मानते हुए जा रहा है और एक्चुअली में वो भी कोई फाइट नहीं कर रहे हैं यूएस से इस चीज़ को लेकर के, और ईरान में जो इन्वेस्टमेंट था उसको और रिड्यूस करते जा रहे हैं। ये पूरा मुद्दा है, इसी पर हम आगे डिस्कशन करने वाले हैं। अब सबसे पहले आप चाबहार पोर्ट का लोकेशन देख लें। देखिए कितना इंपॉर्टेंट है ये हमारे लिए। ये इंडिया है और ये हमारा रूट है। यहाँ पर चाबहार पोर्ट है जो कि ईरान में है, और ये जो लोकेशन है वो ग्वादार पोर्ट का है which is in Pakistan. Why this point is very important for us? Because यहाँ पर चाइना का इन्वेस्टमेंट है ग्वादार में, ठीक है, यहाँ पर इंडिया का इन्वेस्टमेंट है। दूसरा क्या फैक्टर है, आप इस रास्ते से अफगानिस्तान बहुत ईजिली जा सकते हैं और साथ में आप वेस्ट एशिया में पहुँच सकते हैं, लेकिन आपके पास जा-, जाहिर सी बात है रिलेशन अभी पाकिस्तान के साथ है, तो ये लोकेशन तो वैसे भी अभी हमारे लिए फ्रूटफुल है नहीं और ऐसा कोई ऑप्शन है भी नहीं। तो ऐसे में ईरान एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है इंडिया के लिए। दूसरा ऑयल इंपोर्ट तो होता ही है, तो इकोनॉमिकली इंडिया के लिए बहुत वायबल है। ईरान के साथ relation strategic point of view से देखें तो बहुत इंपॉर्टेंट है।
और अगर हम कल्चरली भी देखें तो भी हमारा रिलेशन बहुत साउंड रहा है पास्ट के दिनों में। अब इस लोकेशन पर अगर टेंशन होती है, आपको एक बात मालूम होगा, हमने पहले डिस्कस किया था कि ईरान या वेस्ट एशिया के रीजन में हमारे कई सारे इंडियंस रहते हैं, स्पेशली इन ईरान बहुत सारे इंडियंस रहते हैं। तो यहाँ पर टेंशन या यहाँ से दूरी का मतलब है कि वहाँ पे जो इंडियंस रह रहे हैं उनके लिए प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। साथ में जो रेमिटेंसेज वहाँ से भारत आते हैं उसमें भी दिक्कत आगे हो सकती है। तो कई सारे इश्यूज़ हैं, सब कुछ डिस्कस नहीं किया गया है आर्टिकल में, तो आप थोड़ा-थोड़ा करके इन चीज़ों को इकट्ठा करते रहें एक ही जगह पर, ताकि जब आप इंडिया ईरान के बारे में बात कर रहे हैं तो सारे पॉइंट्स आपके दिमाग में आ जाएँ। आइए देखते हैं आर्टिकल में क्या कहा गया। India's development in Iran and Afghanistan. तो भाई सबसे पहले हम बात करेंगे कि ईरान में इंडिया का क्या स्टेक है और किस तरीके का रिलेशन है। तो एक एक्सटेंडेड नेबर की तरह है ईरान सबसे पहले देखा जाए तो। नेक्स्ट ये बता रहे हैं कि कल्चरल एफिनिटीज़ हम शेयर करते हैं। और दूसरा, पाकिस्तान को अगर काउंटर करना है, एनसर्कल करना है, तो उसके लिए सबसे अच्छा ऑप्शन हमारे पास ईरान है। और वेस्ट एशिया का अगर हम एक्सेस चाहते हैं तब भी हमारे पास ईरान ही दिखाई देता है। अब बात करें अफ़गानिस्तान की, तो भारत और अफ़गानिस्तान का कैसा डेवलपमेंटल रिलेशन रहा है और किस तरीके का इन्वेस्टमेंट इंडिया का है अफ़गानिस्तान में। तो अभी एक फैक्ट आप देख लीजिए, रिसेंटली जो रिपोर्ट आई है उसमें पिछले पाँच सालों में सबसे ज़्यादा जो एड प्रोवाइड किया गया है फॉरेन कंट्री में इंडिया के द्वारा, वो अफ़गानिस्तान ही है। That means Afghanistan has become the second largest recipient of Indian foreign aid over the last five year. तो ये एक डाटा फैक्ट है, इसको आप यूज़ कर सकते हैं। सेकेंडली, यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट फैक्टर को डिस्कस किया गया है कि इंडिया ने किस तरीके से अपना अप्रोच दिखाया है अफगानिस्तान में। सबसे पहले तो सॉफ्ट पावर के तौर पर जाना जाता है इंडिया। सेकेंडली, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट कर रहा है कहाँ? अफगानिस्तान में। इंफ्रा किस तरीके का इंफ्रा? हॉस्पिटल्स बनवाना, रोड्स कंस्ट्रक्शन, डैम का कंस्ट्रक्शन। आपको याद होगा सलमा डैम अफगानिस्तान में ही है और इंडिया और अफगानिस्तान के द्वारा मिलकर के उसको कंस्ट्रक्ट किया गया है। दूसरा तो आ, हम बात कर रहे हैं डेमोक्रेटिक नेशन रिलेशंस की। इसका मतलब है कि जो सिविल सर्वेंट्स हैं उनको ट्रेनिंग दिया जाता है इंडिया के द्वारा। बहुत सारे इन जो स्टूडेंट्स हैं अफगानिस्तान के वो इंडियन यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ते हैं। इसके बाद इंडिया ने कई सारे सपोर्ट किए हैं, इवन जो अभी प्रेजेंट गवर्नमेंट है उनको, उनके साथ रिलेशन बहुत अच्छा रहा है इंडिया का, बहुत सपोर्ट किया है इंडिया ने। एक इंश्योरेंस पॉलिसी लेकर के आई थी अफगानिस्तान गवर्नमेंट, जिसमें इंडिया ने प्राइमरी तौर पर बहुत ज़्यादा हेल्प की है, इन्वेस्टमेंट भी किया है इसमें, ठीक है।
प्रायोरिटीज़ हैं इंडिया के लिए। पहला, पहली प्रायोरिटी तो ये है कि प्रिवेंट किया जाए पाकिस्तान को, मतलब कोई ऐसा पाकिस्तान सपोर्टेड गवर्नमेंट वहाँ पर ना बन जाए जैसा कि 1996 में हुआ था काबुल में, वो हम नहीं चाहते। दूसरा क्या है यहाँ पर प्रायोरिटी कि जो जिहादी ग्रुप्स हैं उनका डोमिनेंस वहाँ पर ना हो, दोबारा से वो लौट ना आए, जैसे कि अलकायदा वगैरह का डोमिनेंस रहा था, तो वो चीज़ें फिर से ना हो जाए। तो ये भी एक कंसर्न है इंडिया के लिए, क्योंकि इंडिया की सिक्योरिटी के पर्पज़ से भी ये बहुत ज़रूरी है। तो बताया जा रहा है कि जो यूएस का डिसीजन है कि वो अफगानिस्तान से बाहर चले जाएंगे, जैसा कि उन्होंने प्रॉमिस किया है, और अपने ट्रूप्स को भी साथ लेकर के वहाँ से चले जाएंगे, तो ये इंडिया के लिए एक बैड न्यूज़ की तरह है और ऐसा लग रहा है जैसे वो अपने ग्राउंड को लूज़ कर रहे हैं अफगानिस्तान में। इसमें कुछ बातें कही गई हैं कि जब तालिबान रेडी नहीं हुआ बात करने के लिए वहाँ काबुल के गवर्नमेंट से, तो अब जो यूएस है उन्होंने कतर का सहारा लिया और कतर में एक बैठक बुलाई गई, उसमें 60 अफगान सिटीजन्स को पार्टिसिपेट करने को कहा गया। ये वो लोग थे जो अफगान स्टेट को रिप्रेजेंट कर रहे थे और उनकी बातचीत तालिबानियों से, तालिबान से करवाई गई। एक जॉइंट स्टेटमेंट निकाला गया और दोनों तरफ से एक प्लेज लिया गया। क्या प्लेज था वो? To respect and protect the dignity of the people, their life and property and to minimise the civilian casualties to zero. ये प्लेज लिया गया है अफगानिस्तान के जो सिटीजन्स गए थे, 60 अफगान सिटीजन्स और तालिबान के द्वारा। तो ये निगोसिएशन यूएस के द्वारा करवाया गया और अब यूएस का ये कहना है कि वो वहाँ से जा रहे हैं। हालांकि जो काबुल गवर्नमेंट है वो ये कह रही है कि ये जो अभी डिसीजन लिया गया है ट्रम्प साहब के द्वारा वो सेंसिबल डिसीजन नहीं कहा जा सकता है। वहीं दूसरी तरफ पाकिस्तान का जो प्रेजेंस है वो अफगानिस्तान में बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। कैसे? एक तो इमरान खान साहब ने विजिट किया अफगानिस्तान में, दूसरा इस मौके पर जो माइक पॉम्पियो हैं उनके स्टेटमेंट्स भी आए कि पाकिस्तान को एक इम्पॉर्टेंट रोल, पाकिस्तान एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है इस रीजन में पीस और स्टेबिलिटी को मेंटेन करने के लिए। समझ रहे हैं आप? तो इसका मतलब ये हुआ कि ऐसा माना जाता है, ऐसा फील किया जाता है कि पाकिस्तान का इन्फ्लुएंस है तालिबान पर और ये अगर पाकिस्तान चाह ले तो तालिबान को शांत कर सकता है या अफगानिस्तान में शांति कायम करने में वो मदद कर सकता है। वहीं दूसरी तरफ पाकिस्तान गवर्नमेंट और इस, जो अफगानिस्तान गवर्नमेंट है वो एक दूसरे से मिल रहे हैं, तो कहीं ना कहीं पाकिस्तान का प्रेजेंस आपको बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। दो बहुत सारे इन्वेस्टमेंट इंडिया के द्वारा किए गए हैं, लेकिन आज के टाइम पर जो ये जियोपॉलिटिकल सिचुएशन क्रिएट हुआ है ये सोचने पर मजबूर कर रहा है भारत को कि आखिर क्या करना चाहिए। कंक्लूजन में कुछ बातें कही गई हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। पहले तो ये कहा गया है कि जो गेम प्लान है इंडिया का ईरान में इन्वेस्टमेंट, चाबहार पोर्ट बनाना, अफगानिस्तान में इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करना, यानी एक सॉफ्ट पावर की तरह ईरान अफगानिस्तान के अपने रिलेशन को बूस्ट करना, वो डैमेज्ड होता नज़र आ रहा है। वहीं दूसरी तरफ ये भी कहा जा रहा है कि भारत को एक तरफ तो तालिबान से कम्युनिकेशन इस्टेब्लिश करना चाहिए, वहीं दूसरी तरफ ईरान से बातचीत शुरू करनी चाहिए कि हम आज भी कोऑपरेट कर सकते हैं, एक दूसरे कंट्री के साथ आ सकते हैं, इट इज़ स्टिल पॉसिबल। तो अगर ईरान एक अच्छा फ्रेंड है तो उसको अच्छे फ्रेंड की तरह, अ, भारत को फील करना चाहिए, बातचीत शुरू करनी चाहिए। और दूसरा तालिबान से भी कम्युनिकेशन स्टार्ट करना चाहिए कि वो आगे पीस स्टेबिलिटी को मेंटेन करे इस रीजन में। तीसरा फैक्ट यहाँ पर बताया गया है कंक्लूजन में कि अगर ऐसे दोस्त हों कैसे यूएस की तरह, तो दुश्मन की आवश्यकता ही नहीं है। काफ़ी क्रिटिक कहा जा रहा है यहाँ पर, जैसा कि आप ट्रेड डिस्प्यूट में देख रहे हैं यूएस का स्टैंड, वैसे भी बहुत डुप्लिसिटी रही है यूएस मामले में। तो अगर ऐसा दोस्त है तो दुश्मन की आवश्यकता नहीं है। तो ऐसे में एक बार इंडिया को रीअसेस करना चाहिए कि, कि जिस रास्ते को हम फॉलो कर रहे हैं वो कितना उचित है आज के डेट में। चौथा ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान को आइसोलेट करना इतना आसान इसलिए ही सिर्फ नहीं है कि यूएस की डुप्लिसिटी है या चाइना फैक्टर है, वहीं जो पाकिस्तान की ज्योग्राफी है वो आप इस एक ऐसी ज्योग्राफी जिसको कि आप, जिससे कि आप पाकिस्तान को आइसोलेट नहीं कर सकते हैं। तो ये चैलेंजेस हैं, साथ में कई सारे सजेशंस गिवन हैं राइटर के द्वारा। ये भी कहा जा रहा है कि एट प्रेजेंट अभी ये स्थिति है कि, अ, जो पाकिस्तान है वो हमें एक्सेस नहीं दे रहा, एयर एक्सेस नहीं दे रहा, तो हम पाकिस्तान होकर के अफगानिस्तान नहीं पहुंच सकते। पहले जहां पर ये रास्ता डेढ़ घंटे का हुआ करता था, आज काबुल से Delhi आने में पाँच घंटे लग रहे हैं, बिकॉज आपको मालूम होगा बालाकोट स्ट्राइक के बाद, अ, जो एयर स्पेस है उस पर बैन कर दिया है पाकिस्तान ने। ठीक है, तो कंक्लूजन में कहते हैं भाई सिचुएशन में संभलने की आवश्यकता है। और जैसा कि ट्रंप साहब ने कहा था कि अफगानिस्तान में सिर्फ हम क्यों रहें, वहाँ पर रशिया क्यों नहीं है, इंडिया क्यों नहीं है, पाकिस्तान क्यों नहीं है, तो राइटर ये कहते हैं कि यूएस को शायद याद नहीं है कि नाइन इलेवन कहाँ पर हुआ था। तो अफगानिस्तान में या टेररिस्ट को रोकने की जिम्मेदारी सबसे ज़्यादा किसकी होनी चाहिए, ये यूएस को याद रहना चाहिए। चलिए इस पर हम आप एक क्वेश्चन लिखेंगे। Do you think the US sanction on Iran and US withdrawal from Pakistan will seriously diminish the role played by India in this region? Analyze. बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, इसको ज़रूर आप लिखें। और ज़रूरी नहीं है कि जो हमने अभी डिस्कस किया यही लिख दें, आप अपने मन से अच्छे अच्छे पॉइंट्स निकाल के लाएं। इंडिया का कौन कौन सा स्टेक दाव पे लगा है, इकोनॉमिकल, पॉलिटिकल, सोशल, ये सब कुछ आप सोच करके अच्छे से आंसर लिखेंगे। ठीक है, देख लेते हैं क्या क्वेश्चन है। If we ask you to invest ten lakh rupees in a company, which company will you choose?
अपने मन से बहुत फ्रैंक होकर ये आंसर दें, अपनी समझ के अनुसार आगे बढ़ते हैं। और आज के लिए इतना ही। Thank you so much. आप लोगों ने कुछ ने कुछ पीडीएफ के लिए क्वेश्चन पूछा था, तो मैं बता दूं आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर जाना पड़ेगा, which is at the rate step up I A S. वहाँ पर आपको ईजिली पीडीएफ अवेलेबल मिल जाएगा, ठीक है। अदरवाइज आप इस नंबर पर कॉन्टैक्ट कर लें, I will give you.